सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार wifistudy live पर। और दोस्तों संडे को भी हम लोग आराम नहीं करते हैं और आपके लिए दोस्तों कंटेंट लेकर के आपके साथ तैयार है आपके Piyush Sir. तो फटाफट से जुड़ जाइए दोस्तों, सेशन को एक बार दबा के शेयर कर दीजिए। और जितने मेरे दोस्त हैं उन सभी को भाई थोड़े से लेट के लिए विलंब चाहूंगा, ठीक है, ओके, आ, क्योंकि भाई कंटेंट सारे आपको मिलने चाहिए और सारे जो है उसके लिए तैयार करना पड़ता है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं अपने पूरे सप्ताह के निचोड़ को दोस्तों आपके अपनी क्लास weekly current affair की शानदार क्लास में। डेली करंट अफेयर भी हमारी साढ़े छह बजे क्लास शुरू होती है और दोस्तों रोज की क्लास की टाइमिंग भी साढ़े छह बजे है, ये याद रखिएगा। संडे को भी साढ़े छह बजे ही हम लोग क्लास करते हैं, ओके, क्लियर है दोस्तों। एग्जाम एनालिसिस जो है सबसे सटीक सबसे पहले दोस्तों ये हमारे यहाँ चल रही है इस समय, हर शिफ्ट की आप लोग को दोस्तों एग्जाम एनालिसिस यहाँ पे कराई जा रही है। SSC MTS से संबंधित कोई भी सवाल हो इस नंबर पे कॉल करें, WhatsApp करें। और दोस्तों कोई भी Doubts हो, गूगल फॉर्म दिया हुआ है आ, उसको आप लोग जरूर देखें दोस्तों, ठीक है। छह दिन में छह मंथ उसको जरूर भर दे जो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। छह दिन में छह मंथ करंट अफेयर में मैंने अप्रैल लास्ट संडे को अप्रैल का मंथली करंट अफेयर कराया था, वो जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। Best 200 last six month current affair series दोस्तों ये मैं स्टेट वाले चैनल पे कराता हूं रात को नौ बजे, और दोस्तों यूपी जीके कराता हूं सुबह दस बजे, उत्तर प्रदेश के जीके, यूपी की जीके और जो सारे इस एग्जाम में दोस्तों काम आने वाली जीके है वो कराता हूं। मॉर्निंग में साढ़े छह बजे मैं, उसके बाद मंडे टू सैटरडे वो कैप शो सात पचास पे, आठ बजे एडिटोरियल शो आदित्य सर का आता है। रेलवे की तैयारी दोस्तों साढ़े आठ बजे से साढ़े दस बजे तक, ईपीएफओ एसएससी दस बजे से बारह बजे तक दोस्तों, आईबीपीएस पीओ का फ्री फाउंडेशन बैच जो है तीन बजे से पाँच बजे तक, एसएससी सीजीएल रात को आठ बजे से ग्यारह बजे तक और बारह बजे स्टैटिक जीके। और दोस्तों मेरी क्लास जो है स्टेट वाले पे सुबह दस बजे होती है यूपी जीके की। दोस्तों आइए शुरू करते हैं अपने weekly current affair शो को। दोस्तों अप्रैल 2023 में एकत्रित जीएसटी रेवेन्यू कलेक्शन कितना था, जो कि ऑल टाइम हाई हो गया, रिकॉर्ड बन गया दोस्तों। तो ये जो है एक लाख सत्तासी हजार, एक लाख सत्तासी हजार पैंतीस करोड़ रुपए दोस्तों। यानी कि अगर देखा जाए तो ये दोस्तों अप्रैल में हुआ है, 2023 में, और ये दोस्तों अप्रैल 2022 में कितना था, तो एक, एक lakh one lakh sixty seven thousand और कुछ फाइव हंड्रेड करोड़ से ऊपर था, इसलिए इसे हम लोग राउंड फिगर में एक लाख अड़सठ हजार करोड़ कह रहे हैं। तो दोस्तों करीब करीब 12% की यहाँ पे ग्रोथ हुई है दोस्तों पिछले साल के अप्रैल से, अगर यानी हाईएस्ट से भी 12% ज्यादा, जो अभी तक का रिकॉर्ड था उस रिकॉर्ड से 12% ज्यादा का रिकॉर्ड बना है दोस्तों, याद रखिए। क्या बात है, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त, गुड मॉर्निंग। तो दोस्तों ये बात याद रखिए, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, कल जो है मैंने आप लोगों से एक होमवर्क क्वेश्चन पूछा था कि बताइए कि जो हमारे यूपी के चार शहरों में होने वाला है, नोएडा में, गोरखपुर में, वाराणसी में और लखनऊ में यूनिवर्सिटी गेम होने वाली है जिसका उद्घाटन लखनऊ से होगा, उसके मस्कट का क्या नाम है? तो वो मस्कट बारहसिंगा है। और बारहसिंगा ही क्यों दोस्तों, उसका नाम जीतू है। बारहसिंगा क्यों? क्योंकि बारहसिंगा राजकीय पशु है यूपी का, यूपी का दोस्तों स्टेट एनिमल है। मैं यूपी जीके में मैं आप लोग को सारे चिन्ह पढ़ाता हूं। कल मैंने भारत के राष्ट्रीय चिन्ह पढ़ाए थे, उनका इतिहास पढ़ाया था, इंडिया के सिंबल। आज मैं आप जब भी क्लास होगी, कल होगी मंडे को, तो यूपी के स्टेट सिंबल्स के बारे में बताऊंगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। यहां पे पूछा जा रहा है, किसी ने पूछा कि सीपीआई डब्ल्यूपीआई कितनी, आरजे वासु ने पूछा। देखो 5.66% जो है वो है सीपीआई वाली, और डब्ल्यूपीआई वाली जो इन्फ्लेशन थी वो 1.3% थी, ठीक है, क्लियर है। चलिए अभी अप्रैल की आनी बाकी है, अभी तो मई शुरू हुआ है दोस्तों। साइंस 20 को के चेयर को चेयर कौन करा? साइंस 20 दोस्तों जी ट्वेंटी के पार्ट के रूप में लक्षद्वीप में हो रहा है दोस्तों, लक्षद्वीप में हो रहा है। और लक्षद्वीप जो है इंडिया की सबसे छोटी यूनियन टेरिटरी है, सबसे कम पॉपुलेशन वाली, लेकिन सबसे ज्यादा साक्षर यानी लिटरेट, वहां पर हो रही है दोस्तों साइंस 20। जो दोस्तों भारत में इंडियन नेशनल साइंस एकेडमी के हेड हैं, उन्हीं को इसको को चेयर करने के लिए दिया गया है। तो दोस्तों जो है यहाँ पे बात समझ लीजिए कि दोस्तों प्रोफेसर आशुतोष कुमार शर्मा जो है यहाँ पे ये इसके हेड हैं। ओके, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। तो दोस्तों 1 से 2 मई को बंगराम लक्षद्वीप में ये प्रोग्राम रंगारंग कार्यक्रम हुआ था, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। देख सकते हैं छोटे में नहीं दिख रहा था आप लोग को, तो यहाँ बड़े में मैंने दिखला दिया। जी ट्वेंटी वसुधैव कुटुंबकम, one earth one family one future, Sherpa Amitabh Kant.
ठीक है, 26 सितंबर 1999 को आई थी। 2008 में पहली समिट अमेरिका में, पिछली समिट इंडोनेशिया में, अगली समिट ब्राजील में होगी दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे snow festival, Sinthan snow festival कहाँ मनाया गया? तो ये दोस्तों जो है जम्मू कश्मीर में सिंथन फेस्टिवल मनाया गया, सिंथन मैदान किश्तवाड़ में। बोन फायर, डांस, ट्रैकिंग, स्नो, ये सारी चीजें फेस्टिवल में हर एडवेंचर टूरिज्म का दोस्तों ध्यान रखा है। किश्तवाड़ यहाँ का नेशनल पार्क है दोस्तों, ये भी याद रखिए। यहाँ पे सलीम अली नेशनल पार्क भी है और दोस्तों जो है किश्तवाड़ नेशनल पार्क भी है, ठीक है, और डाचीगाम नेशनल पार्क भी है यहाँ पे। दोस्तों मुंबई में इंडियन मर्चेंट चैम्बर द्वारा इंडियन कॉलिंग कॉन्फ्रेंस को किसने संबोधित किया? तो दोस्तों इंडिया कॉलिंग कॉन्फ्रेंस को किसने संबोधित किया मेरे भाई? ये पीयूष गोयल जी ने संबोधित किया, पीयूष गोयल जी ने संबोधित किया, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। Rising India inviting partnership for growth इस सम्मेलन का क्या है दोस्तों, इस सम्मेलन की थीम है। ओके चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। दोस्तों किस राज्य सरकार ने तीन दिवसीय हेरिटेज फेस्टिवल का उद्घाटन किया? तो दोस्तों ये हेरिटेज फेस्टिवल जिसमें कि art forms, dances, cuisine of coastal state, तटीय राज्य के दोस्तों कला, नृत्य और व्यंजनों का जो है प्रदर्शन किया गया, ये हुआ है गोवा में। और गोवा में ही दोस्तों बिलावल भुट्टो भी आए हैं, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की भी मीटिंग इंडिया में हो रही है, जैसे कि इस बार आईसीसी का वनडे वर्ल्ड कप इंडिया में होने वाला है और जी ट्वेंटी इंडिया में हो, हो रहा है दोस्तों, सौ से ज़्यादा मीटिंग हो चुकी है। वैसे ही तो गोवा में भी दोस्तों हेरिटेज फेस्टिवल मनाया गया। कौन सी फेस्टिवल कहाँ मनाई जाती है ये ज़रूर याद रखना चाहिए। जैसे यहाँ Lusophone festival, purple fest, India film festival भी दोस्तों यहाँ तिरपनवा मनाया गया था। ओके क्लियर है, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों बहुत ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं जा रहा हूँ एक न्यूज़ के, क्योंकि मुझे पता है कि बहुत सारी न्यूज़ कवर करनी है और डिटेल में पढ़ने के लिए आपको डेली करंट अफेयर पढ़ना होगा। वहां पे हर राज्य के डिटेल को हम लोग पोस्टमार्टम करते हैं। उससे भी ज़्यादा डिटेल में जाना है तो बेस्ट 206 मंथ करंट अफेयर रोज रात को होती है नौ बजे। दोस्तों किस राज्य के हाउसिंग बोर्ड को रेरा के साथ सबसे अधिक घरेलू परियोजनाओं को पंजीकृत करने के लिए रियल एस्टेट का नेशनल अवार्ड मिला है दोस्तों? तो ये रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी जो है इसमें जो है सबसे ज़्यादा हाउस प्रोजेक्ट को रजिस्ट्रेशन किया है दोस्तों राजस्थान ने। रेरा जो है दोस्तों के रेगुलेशन में रियल एस्टेट आ गई जब से रेरा कानून आया, ठीक है। तो दोस्तों राजस्थान ने जो है इसमें टॉप किया है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
दोस्तों केंद्र सरकार की agency national real estate development council द्वारा राजस्थान हाउसिंग बोर्ड को नेशनल रियल एस्टेट अवार्ड दे दिया गया है। ओके क्लियर है। जयपुर में दोस्तों अनिल अग्रवाल वेदांता के मालिक के नाम से भारत का दूसरा सबसे बड़ा और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम बन रहा है। मोदी जी ने दोस्तों नमो मेडिकल एजुकेशन और रिसर्च इंस्टीट्यूट सिलवासा में दोस्तों जो है उद्घाटन किया है। और ऐसे ही दोस्तों गुवाहाटी एम्स का उद्घाटन किया इन्होंने। वहां ग्यारह हजार नर्तकों ने दोस्तों जो है बिहू नृत्य किया, जो गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया सुर सजाई स्टेडियम में। और 2548 ढोल वादकों ने एक साथ ढोल बजाया, वो एक अलग गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना। दोस्तों इसके बाद फर्स्ट डिजिटल साइंस पार्क इन्होंने तिरुवनंतपुरम में बनाया। दोस्तों कोची जब गए थे केरल में तो दोस्तों जो है वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट, भारत का पहला वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट को भी हरी झंडी इन्होंने दिखाई है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों किस स्मॉल फाइनेंस बैंक ने आर्या डॉट एजी यानी कि जो दोस्तों फाइनेंस करती है स्मॉल फार्मर्स को, छोटे किसानों को दोस्तों जो है फैसिलिटीज देती है, है ना, ग्रेन कॉमर्स प्लेटफॉर्म है। दोस्तों मंडियों में जो वेयर हाउस होते हैं वहां पे आप जब अपना अनाज वहां जमा करते हैं आपको रिसिप्ट मिलता है, और जब इस रसीद को गिरवी रख करके भी लोन दे दे, ऐसी व्यवस्था के लिए आर्या डॉट ए जी ने जो टाई अप किया है वो मेरे भाई शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ किया है। शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक भारत का ग्यारहवां स्मॉल फाइनेंस बैंक है और यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक भारत का बारहवां स्मॉल फाइनेंस बैंक है। शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक भारत का पहला बैंक है जो कोऑपरेटिव बैंक से स्मॉल बैंक में कन्वर्ट हुआ है। कोऑपरेटिव बैंक, सहकारी बैंक से स्मॉल बैंक में कन्वर्ट हुआ है। भारत का पहला small bank capital small finance bank है जालंधर वाला, जो पहले एक लोकल एरिया बैंक हुआ करता था। और पहला जो है दोस्तों, ठीक है, ये तो पहला पेमेंट बैंक तो खैर वो एयरटेल और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, उसकी बात तो चर्चा बाद में करेंगे। ठीक है, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार किस राज्य ने लगातार तीन वर्षों में सबसे ज्यादा मार्केट बोरोविंग्स में टॉप किया है? सबसे ज्यादा मार्केट बोरोविंग्स, अब मार्केट बोरोविंग्स कैसे? ट्रेजरी बिल्स के थ्रू तो केंद्र सरकार मार्केट से पैसे लेती है, ये स्टेट डेवलपमेंट लोन्स के थ्रू लेते हैं मार्केट से पैसे। तो दोस्तों तमिलनाडु तीन साल से टॉप पे है, तमिलनाडु जो है तीन साल से टॉप पे है, ये आरबीआई के आंकड़े कह रहे हैं। बात समझ में आ रही है? क्लियर? दोस्तों जो क्रेडिट ग्रोथ हुई है भारतीय बैंकों की, उसमें सबसे ज्यादा जो क्रेडिट ग्रोथ में योगदान किसका रहा है, प्राइमरी ड्राइवर कौन रहा है, तो दोस्तों ये पर्सनल लोन रहा है। यानी अब जो है किसी को ग्रोसरी खरीदना है पर्सनल लोन मिल जा रहा है, अमेजॉन फ्लिपकार्ट से सामान खरीदना है पर्सनल लोन, बजाज एलियांज वाले पर्सनल लोन, बैंक वाले पर्सनल लोन, भाई साहब पर्सनल लोन की बाढ़ आ गई, ब्याज भी अच्छा खासा मिलता है इनको। तो दोस्तों जो है यहाँ पे जो है ये याद रखिएगा 20.6% की ग्रोथ दोस्तों देखा जाए तो पर्सनल लोन की रही है इस साल। पिछले साल जो प्राइमरी ड्राइवर था वो हाउसिंग लोन था, जो कि 12.6% की ग्रोथ थी जिसकी। तो इस बार जो है दोस्तों पर्सनल लोन ने हाउसिंग लोन को पीछे कर दिया है। दोस्तों बैंक ऑफ इंडिया के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? बैंक ऑफ इंडिया के नए एमडी और सीईओ के रूप में रजनीश कर्नाटक को अपॉइंट किया गया। बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर इंडिया खत्म है तो Mumbai, SBI, RBI, Central Bank of India, Bank of India, Union Bank of India, जितने भी इंडिया से खत्म होते हैं वो जो है दोस्तों मुंबई में होते हैं। यहाँ दो लोगों की फोटो क्यों दिख रही है भाई, एक लोगों की फोटो दिखनी चाहिए थी। तो दोस्तों यहाँ पे देवदत्त चंद भी दोस्तों हेड बने हैं बैंक ऑफ बड़ौदा के, संजीव चड्ढा की जगह देवदत्त चंद हेड बने हैं दोस्तों, इस बात को याद रखना होगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों किस फिल्म ने जो 68 ह्युंडई फिल्म फेयर अवार्ड जीता है? तो दोस्तों ये गंगूबाई काठियावाड़ी ने जीता है, जिसके फिल्म के डायरेक्टर थे संजय लीला भंसाली। संजय लीला भंसाली की पिक्चर है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं रंगारंग अवार्ड मिला है। यहाँ अनिल कपूर को दोस्तों सपोर्टिंग एक्ट्रेस एक्टर का अवार्ड मिला है। यहाँ पे दोस्तों जो है राजकुमार राव को बधाई दो के लिए अवार्ड मिला है। आलिया भट्ट को दोस्तों जो है गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। संजय मिश्रा को अवार्ड मिला है, दोनों पिक्चर में रहे, भूल भुलैया में भी रहे हैं। भूल भुलैया के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का रोल जो तब्बू ने किया था दोस्तों, उनको भी अवार्ड दिया गया है। तो दोस्तों बहुत तगड़े तगड़े अवार्ड दिए गए हैं। बीकेसी, बीकेसी आजकल बहुत ज़्यादा जो है चर्चा में है। Bandra Kurla complex Jio convention centre दोस्तों यहाँ पर हुआ, जहाँ एप्पल का पहला स्टोर और एसबीआई की चौथी स्टार्टअप ऑफिस खुली। दोस्तों best film Gangubai Kathiawadi, best film critics Badhaai Do, best actor Rajkummar Rao, best actress Alia Bhatt, ठीक है, क्लियर। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
दोस्तों बेस्ट डायरेक्टर संजय लीला भंसाली। दोस्तों best actress critics Tabu Bhool Bhulaiyaa, best actor critics Sanjay Mishra Vadh, Vadh में भी थे, भूल भुलैया में भी थे, ठीक है। Best actor in supporting role Anil Kapoor, Jug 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 Jugg Jeeyo. Best actress in supporting role Badhaai Do के लिए शीबा चड्डा, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए life time achievement award Prem Chopra, Prem Chopra life time achievement award. Best music album आ, वो जो है ब्रह्मास्त्र का गाना है शिवा वाला, प्रीतम को मिला है। दोस्तों इसके बाद अगर हम लोग बात करें best playback singer Arijit Singh, Kesariya Tera Ishq है पिया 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 पिया, तो दोस्तों ये जो है ब्रह्मास्त्र के लिए मिला है, ठीक है। उसके बाद बेस्ट प्लेबैक सिंगर कविता सेठ को मिला है रंगी सारी वाले गाने के लिए दोस्तों, ठीक है। R D Burman for upcoming music talent के लिए जानवी श्री मंकर को मिला है ढोलीडा वाले गाने के लिए। Okay, very good very good very good very good very good, बहुत अच्छा, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों ट्रिपल आर मूवी को कोई भी अवार्ड नहीं मिला है, बहुत घटिया पिक्चर बनाई थी दोस्तों वो, इत, उसको लोकल अवार्ड मिलते हैं जैसे Golden Globe, New York, Hollywood critics, Oscar जैसे अवार्ड उसको मिलते हैं। बाकी सारे अवार्ड जो है, जो बढ़िया अवार्ड है वो फिल्म फेयर वाले इनको देते हैं और ट्रिपल आर को कोई अवार्ड नहीं देते दोस्तों। स्मोक एंड एसेस बुक दोस्तों इसके लेखक कौन है? तो फेमस राइटर हैं अमिताभ घोष दोस्तों, उनको जो है ये जो है दिया गया है, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए तो दोस्तों जो है अमिताभ घोष की नॉन फिक्शन बुक है दोस्तों smoke and ashes, smokes and ashes, ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों अभी कुछ देखी जाए इनकी बुक्स तो जैसे कि जंगल नामा इनकी बुक बहुत पूछी गई थी जब ये आई थी एग्जाम में, में पूछी जाती इनकी book, living mountain, nutmeg's curse, ये सब गन आइलैंड, ये सब जब भी कोई इनकी बुक आती है वो एग्जाम में जरूर पूछी जाती है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों Sachin at the rate fifty जो बुक है बोरिया मजुमदार ने लिखी है, जो कि सचिन के 50 साल पूरे होने पर, सचिन के 50 साल पूरे पर शाहजहां क्रिकेट ग्राउंड में स्टैंड का नाम रखा गया, वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में स्टेच्यू लगाई गई, और सचिन के नाम से जो है गेट जो है और सचिन और ब्रायन लारा के नाम से सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में दोस्तों हुआ है ऑस्ट्रेलिया में। गांधी सियासत और सांप्रदायिकता पीयूष बाबेले ने दोस्तों लिखी है। Courting India England Mughal India and the origin of empire book Nandini Das की है। क्रॉस कोर्ट जयदीप मुखर्जा की है और ह्यूमन कनेक्ट मनोज गुरा साहिनी की है। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों रिफ्लेक्शन नामक बुक जो है किसने लॉन्च करी है? रिफ्लेक्शंस नामक बुक जो है दोस्तों ये किसने लॉन्च करी है? निर्मला सीतारमन ने लॉन्च करी है। ठीक है, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों मुंडक उपनिषद जो बुक है दोस्तों वो किसकी बुक है? डॉक्टर करण सिंह की बुक है। ठीक है, India struggle for independence Gandhian era ये किसकी बुक है? पी ज्योति मणि और जी बालन की बुक है। India's vaccine growth story cowpox to vaccine Maitri ये किसकी बुक है? मनसुख मंडाविया ने दोस्तों इसको रिलीज किया था। ठीक है, मुंडक उपनिषद से ही दोस्तों जो है अगर देखी जाए तो सत्यमेव जयते को लिया गया है, जो हम लोग के राष्ट्रीय चिन्ह नेशनल एम्बलम में नीचे लिखा होता है सत्यमेव जयते, वो इसी उपनिषद से लिया गया है। उसके अलावा दोस्तों Modi shaping a global order in flux ये बुक जेपी नड्डा ने लिखी है। पावर्टी ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी ये how economics abandon the poor ये मेघनाथ देसाई की बुक है। अभी दोस्तों जेएनयू दिल्ली यूनिवर्सिटी के 100 साल हुए थे तो 100 glorious year of Delhi university ये बुक लिखी थी housing and urban development minister क्या नाम है उनका, हरदीप सिंह पुरी जी ने। ठीक है, क्लियर है। अभी दोस्तों एक बुक आई थी रोलर कोस्टर बैंकिंग पर, वो बुक तमाल बंदोपाध्याय ने लिखी थी, जिस जिन्होंने पिछली पेंडेमोनियम वाली बुक लिखी थी। Forks in the road my days with RBI and beyond ये बुक लिखी है दोस्तों आरबीआई के पूर्व गवर्नर सी रंगराजन जी ने। गीतांजलि श्री ने रेत समाधि बुक लिखी थी जिसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया गया डेजी रॉकवेल के द्वारा, और दोनों को आधी आधी रकम मिली क्योंकि ये पहली हिंदी नॉवेल थी जिसने मैन बुकर अवार्ड जीता था, मैन बुकर अवार्ड जीता था। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार। संप्रीति करिए, वसुधैव कुटुंबकम शब्द महा उपनिषद से लिया गया। Very good Sampriti. My Odyssey book R Radhakrishnan की है, जिसके ऊपर संस्कृत की एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनी थी यानम करके, दुनिया की पहली साइंस फिल्म बनी थी संस्कृत में।
वेरी गुड दोस्तों रिलायंस जनरल इंश्योरेंस ने प्रीमियम पेमेंट के लिए आरबीआई के डिजिटल करेंसी को यूज करने वाली पहली जनरल इंश्योरेंस कंपनी बनकर के इतिहास रच दिया है। ठीक है, तो दोस्तों इसके लिए वैलेट किसका यूज करेगी? चार बैंकों को अनुमति है आरबीआई की सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को यूज करने की, उसमें यस बैंक के वैलेट को ये यूज करेगी। रिलायंस जनरल इंश्योरेंस से पहले दोस्तों कोची मेट्रो ने भी आईडीएफसी बैंक के वैलेट से डिजिटल करेंसी लेना शुरू कर दिया था। और दोस्तों रिलायंस रिटेल पहली ग्रोसरी कंपनी थी जिसने दोस्तों रिलायंस करे आरबीआई की सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को एक्सेप्ट किया था दोस्तों। ठीक है, तो फर्स्ट फेज में चार बैंक हैं, yes bank, IDFC bank, SBI और आईसीआईसीआई, जो वैलेट देते हैं अपने क्लोज्ड यूजर ग्रुप्स को। ओके दोस्तों, what is the purpose of the national technology centre for port, waterway and coast? National technology centres बनाए जा गए हैं दोस्तों पोर्ट के लिए, वाटरवे के लिए, कोस्ट के लिए। इसके मंत्री तो दोस्तों सर्बानंद सोनोवाल जी हैं। तो दोस्तों ये जो आईआईटी मद्रास का डिस्कवरी कैंपस है दोस्तों, यहां पर ये एनटीसीपीडब्ल्यूसी बनाया गया है। देखिए इसको शॉर्ट फॉर्म में एनसी, एनटीसीपीडब्ल्यूसी कहा जा रहा है। तो दोस्तों जो है यहाँ पे make in India tech solution इस सेक्टर को मिले, इसके लिए दोस्तों ये टेक्नोलॉजी सेंटर बनाया गया। कहाँ पे? डिस्कवरी कैंपस में। कहाँ के डिस्कवरी कैंपस में? आईआईटी मद्रास के डिस्कवरी कैंपस में बनाया गया। ओके, क्लियर है? चलिए वेरी गुड। नई दिल्ली में दिल्ली हाट में पहला मिलेट्स एक्सपीरियंस सेंटर बाजरा अनुभव केंद्र किसने लॉन्च किया है? जहां पे एक से एक ready to eat, ready to cook foods दोस्तों बाजरे के बनाए जा रहे। बाजरे का वर्ष दोस्तों 2023 पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है। बाजरे का सबसे बड़े प्रोड्यूसर है इंडिया। ठीक है, क्लियर है? चलिए वेरी गुड। दोस्तों यहाँ पे नेफेड का, के द्वारा ये चीजें हो रही हैं। नेफेड का भी हेडक्वार्टर दिल्ली में ही है। और दोस्तों national agriculture cooperative marketing federation of India. Okay, clear है? चलिए बहुत बढ़िया। देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है बाजरे का वर्ष। अभी दो दिवसीय बाजरा महोत्सव दोस्तों आगरा में मनाया गया था, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर है? चलिए तो दोस्तों नरेंद्र सिंह तोमर जी एग्रीकल्चर मिनिस्टर ने इसका उद्घाटन किया दिल्ली हाट में। नरेंद्र सिंह तोमर जी ने डीजी क्लेम का भी उद्घाटन किया था दोस्तों, जिससे कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में जो पोर्ट क्लेम है किसानों को वो खटाखट मिल जाए क्रॉप इंश्योरेंस पोर्टल के थ्रू। दोस्तों इसके बाद पांच दिन का कल्चरल प्रोग्राम एग्री यूनिफेस्ट इन्होंने बेंगलुरु में आयोजित किया था। ठीक है, दोस्तों ये मुरैना से आते हैं, जहां से पान सिंह तोमर जो है एक डाकू आया करते थे। खैर वो कहते थे कि बागी होते हैं चंबल में, डाकू तो संसद में होते हैं, तो बागी कहते थे, है ना, समाज से जो बागी हो जाते हैं। अभी मुरैना इससे खतरनाक जगह है, वहां पे भी एक गांव में भाई साहब झगड़ा हो रहा था। भाई साहब एक आदमी आया झगड़े में, राइफल निकाला, भाई साहब मारा आठ लोगों को गोली, धाड़ धाड़ लोग गिर रहे, मारने वाला भी भाई एक को नहीं आठ को मार रहा है, और मार खाने वाले लोग भी एक गोली खा के गिर रहा मर रहा है, दूसरा भी उसके पास जा रहा है। अरे भाई साहब भागो ना वहां से। आठ लोगों में से भाई साहब पांच से छह लोग मर गए इस तरीके से। अभी वो वीडियो भी बहुत वायरल हुई थी, वो वीडियो भी बहुत वायरल हुई थी दो दिन पहले, जब उस न्यूज़ में भी दिखाई जा रही थी। दोस्तों दुबई की जो है एयरलाइंस है एमिरेट्स, उसने दुनिया का पहला रोबोटिक चेक इन असिस्टेंट दोस्तों लॉन्च किया है। चेक इन करने के लिए रोबोटिक असिस्टेंस मिलेगा दोस्तों, अब इंसान नहीं मिलेंगे, पहले तो मिल जाते थे इंसान, अब ये रोबोटिक चेक इन होगा तो आधे लोग तो एयरपोर्ट जाएंगे नहीं, सीधे प्लेटफॉर्म पहुंच जाएंगे। <laughs> तो दोस्तों इसका नाम क्या है? इसका नाम है सारा, है ना। दोस्तों ये लोग जो भी रोबोट वोबोट बनाते हैं उसका नाम ऐसे ही रखते हैं, सारा, सना, ऐसे ही रखते हैं। क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो ये यूएई में हुआ है दोस्तों। दोस्तों यूपीआई ने अपने ई कॉमर्स पेमेंट के लिए एक international global payment infrastructure provider company के साथ टाई अप किया है, पीपीआरओ के साथ। पीपीआरओ के साथ टाई अप किया है दोस्तों एनपीसीआई इंटरनेशनल ने। पीपीआरओ और एनपीसीआई इंटरनेशनल का टाई अप हुआ है। एनपीसीआई इंटरनेशनल के हेड कौन है? रितेश शुक्ला है। वो 2020 में संस्था आई थी। एनपीसीआई कब आई थी? वो 2008 में आई थी। उसके हेड कौन है? दिलीप आसबे हैं। ओके, क्लियर है, चलिए वेरी गुड। यूपीआई ने दोस्तों अभी रिकॉर्ड बनाया, चौदह लाख पांच हजार करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन हुआ और नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन 8.7 बिलियन का हुआ। दोस्तों एलआईसी के अध्यक्ष के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? एलआईसी के हेड के रूप में दोस्तों सिद्धार्थ मोहंती को परमानेंट अपॉइंट कर दिया गया है। और दोस्तों 2025 के बाद ये यहाँ के सीईओ भी बन जाएंगे, क्योंकि अभी चेयरमैन की पोस्ट दोस्तों कही जा रही थी, अब कुछ दिन बाद से सीईओ की पोस्ट कही जाएगी, तो एलआईसी के सीईओ पहले यही बनेंगे अगर ये रहे तब तक तो, ठीक है दोस्तों। Association of asset reconstruction companies के हेड कौन बने? हरिहर मिश्रा बने हैं दोस्तों। एआरसीज कंपनीज जो है 28 हैं भारत में और 300 करोड़ रुपए मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट इसकी कर दी गई है। एन कामाकोडी को दोस्तों फिर से अपॉइंट किया गया है सिटी यूनियन बैंक के हेड के रूप में। श्रीकांत एम भांडीवाड को दोस्तों जो है कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक का हेड बनाया गया है। कर्नाटक बैंक का हेड शेखर राव को बनाया गया है महाबलेश्वर एमएस की जगह पर। काइजाद भरूचा जो कि दोस्तों ईडी थे और सबसे ज्यादा पैसे कमाने वाले बैंकर थे इस साल के, उनको दोस्तों डिप्टी एमडी बनाया गया है और उनकी जगह ईडी कौन बन गए हैं? भावेश जावेरी बन गए। बैंकर ऑफ द ईयर कौन बने? एचडीएफसी बैंक के हेड शशिधर जगदीशन बने हैं, ठीक है, क्लियर है। चलिए अभी दोस्तों एचडीएफसी बैंक ने स्मार्ट साथी भी लॉन्च किया था, ये भी याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जबरदस्त। दोस्तों वो मैंने टेलीग्राम पे दिया तो था अप्रैल का मंथली करंट अफेयर, आयुष छाबड़ा जी, एक बार wifistudy live का टेलीग्राम देख लीजिए, नहीं तो जीए बाई Piyush Sir का टेलीग्राम देख लीजिए, दोनों पे से मिल जाएगा आपको, ठीक है दोस्तों। अगर हम लोग बात करें तो 1570 करोड़ रुपए की कॉस्टिंग से दोस्तों केंद्र सरकार ने कितने नर्सिंग कॉलेजेस की स्थापना को मंजूरी दी है? तो एक सौ सत्तावन दोस्तों नर्सिंग कॉलेजेस बनेंगे 1570 करोड़ रुपए से। मनसुख मंडाविया जी ने ये बात बता दी है दोस्तों, हम लोगों को छुपाई नहीं है हम लोगों से इन्होंने बात, बहुत अच्छे आदमी है दोस्तों। ग्लोबल एजुकेशन पर दोस्तों एग्जीबिशन कहाँ हो रहा है? ग्लोबल एजुकेशन पर एग्जीबिशन दोस्तों हो रहा है दुबई में, जहां India study in India pavilion का उद्घाटन किया गया। स्टडी इन इंडिया पेवेलियन का दोस्तों यहां रंगारंग दोस्तों उद्घाटन किया गया है, ठीक है, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। दोस्तों साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के हेड कौन बन गए? साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के हेड पंकज सिंह बन गए। पंकज सिंह बन गए। पंकज सिंह राजनाथ सिंह जी के लड़के हैं। और दोस्तों जो है नोएडा से एमएलए हैं, विधायक हैं। और दोस्तों अभी हम लोग रेसलिंग फेडरेशन के बृजभूषण शरण सिंह से जो है छुटकारा ही नहीं पा पाए, बीसीसीआई के सचिव जय शाह से नहीं बन कर पाए, लेकिन एक और नेता आ गए दोस्तों खेल खेल में खेल करने के लिए। अरुण सिंह धूमल ऑलरेडी आईपीएल के हेड बन गए हैं, जो अनुराग ठाकुर के भाई हैं। उधर हेमंत बिस्वा शर्मा बैडमिंटन वाले हेड बन गए हैं, उधर दुष्यंत चौटाला हरियाणा वाले डिप्टी चीफ मिनिस्टर, उनकी वाइफ जो है दोस्तों टेबल टेनिस फेडरेशन की हेड बन गए। सब नेता खेल में ही घुस रहे हैं भाई साहब, पैसा है क्या उसमें बहुत। दोस्तों यहाँ पे जो है अगर हम लोग देखे जाए तो कर्नाटक बैंक के हेड दोस्तों चुने गए हैं शेखर राव, और रत्नाकर पटनायक जो है चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर चुने गए हैं एलआईसी में। ओके क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। और चीफ रिस्क ऑफिसर पीसी पैकरे बन गए हैं। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के सीएमडी संजय अग्रवाल दोबारा से बन गए हैं दोस्तों, ठीक है। आरबीआई में अभी एक ईडी अपॉइंट हुए हैं नीरज निगम। कौन हुए हैं मेरे भाई? नीरज निगम हुए हैं। ओके क्लियर, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। दोस्तों अमेरिका में उच्च शिक्षा में उनके योगदान के लिए प्रतिष्ठित अप्रवासी दोस्तों who will be awarded the prestigious immigrant achievement award for her contribution to higher education in the US। तो दोस्तों जो है उन्होंने यूएस और इंडिया के यूनिवर्सिटीज का टाई अप कराने वाली टास्क फोर्स के भी हेड किया था, इसलिए भी उन्हें अवार्ड दिया गया। नीली बेंडापुड्डी पेन स्टेट यूनिवर्सिटी की पहली अश्वेत महिला अध्यक्ष हैं ये दोस्तों, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ओके चलिए वेरी गुड। हाँ मेरे लाइव चैट में जो है मेरे चैंपियंस अलग लेवल पे खेल रहे हैं, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। दोस्तों गोल्ड गोल्डमैन एनवायरनमेंट अवार्ड जो है वो एलेजेंड्रा कोराप को दिया गया है। बिलबोर्ड की first Latin women of the year award Colombian singer Shakira को मिला है। Prime minister award for excellence in public administration health ministry को मिला है दोस्तों। तो ये सब कुछ अवार्ड्स हैं जो आपको याद रखना है। सिनर्जी ग्रुप को green for sea tanker operator award मिला है। और ग्लोबल नर्सिंग अवार्ड में दोस्तों जो है सेकंड अवार्ड जो है वो शांति लाकड़ा इंडिया के नर्स को मिला है। दोस्तों रेमन मैग्सेसे अवार्ड 1959 वाला किसको दिया गया? आपको इतने साल पुराने की बात कहां से आ रही है सर? चौसठ साल पुरानी बात कहां से अभी आ रही है? तो भैया इसलिए आ रही है क्योंकि उस समय ये निर्वासित थे, चाइना से भाग करके भारत में शरण लिए हुए थे, 1959 में ही भाग के आए थे। तो उस समय ये जाते तो गिरफ्तार कर लेते, कुछ दिक्कत हो जाती, तो इसलिए उस समय इनके भाई ने ये अवार्ड लिया था। उस समय अगस्त में 1959 में इनके भाई ने अवार्ड लिया था, ग्यालो थोंडेन ने। फिलीपींस के मनीला में ये अवार्ड दिया जाता है दोस्तों। फिलीपींस के ही पूर्व राष्ट्रपति हैं रेमन मैग्सेसे, जिनके नाम से ये अवार्ड, ये एशिया का नोबेल कहा जाता है इसको, ये केवल एशियन लोगों को मिलता है। तो दोस्तों अब इनके घर पे जाके ये अवार्ड दिया गया है, अब इनके घर पे जाकर के अपने हाथों से ये इस अवार्ड को दिया गया। दोस्तों गैलेंट्री अवार्ड पाने वाली पहली महिला एयरफोर्स ऑफिसर दीपिका मिश्रा बनी। एंजेला मार्कल को जर्मनी का सर्वोच्च सम्मान मिला, जर्मनी की चांसलर थी दोस्तों। और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड जो है जम्मू कश्मीर की आलिया मीर को दिया गया है। दोस्तों आईआईटी बॉम्बे की शून्य टीम ने अमेरिका में दोस्तों सोलर डेकाथलॉन में दूसरा स्थान हासिल किया। शून्य का फुल फॉर्म क्या है? Sustainable housing for urbanising nation by its young aspirant. तो दोस्तों जो है यहाँ पे सस्टेनेबल हाउसिंग और अर्बनाइजिंग किया जाएगा सोलर के थ्रू, क्या बात है। तो दोस्तों जो है आईआईटी बॉम्बे की शून्य टीम को यह अवार्ड दिया गया है, ठीक है, ओके। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों रेल विकास निगम फोकस में था क्योंकि वो मिनी रत्न से नवरत्न बन गया। भारत में कितनी नवरत्न कंपनियां हैं? ये केवल सरकारी कंपनियों को ये खिताब मिलता है दोस्तों। तो तेरह नवरत्न कंपनियां हैं। और दोस्तों अभी एक कंपनी है रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कंपनी, वो भारत की बारहवीं महारत्न कंपनी बनी थी, बारहवीं बाहर महारत्न कंपनी बनी थी। अच्छा अभी एक मिनी रत्न कंपनी भी बनी है, वो कौन बनी है दोस्तों? लॉक्ड सील्ड क्या है? लॉक्ड सील्ड दोस्तों क्या है? तो लॉक्ड सील्ड क्या है दोस्तों? ये नाटो के द्वारा दोस्तों एक साइबर डिफेंस एक्सरसाइज होता है, दुनिया का सबसे बड़ा साइबर डिफेंस एक्सरसाइज होता है जो नाटो ने टालिन एस्टोनिया में किया है। जो टालिन एस्टोनिया में दोस्तों नाटो ने किया। नाटो के इकतीस मेंबर हो गए, फिनलैंड इकतीसवां मेंबर है दोस्तों। और नाटो का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। और दोस्तों 1949 में आई थी। और जेंस स्टोल्टेनबर्ग हेड है नॉर्वे वाले, जो नॉर्वे सेंट्रल बैंक के हेड भी बनने वाले हैं, नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं। दोस्तों एमएसएमई मिनिस्टर नारायण राणे जी ने मुंबई में जो है credit guarantee for small and medium enterprises scheme का उद्घाटन किया। दोस्तों सी का मतलब क्या है? क्रेडिट। क्रेडिट गारंटी योजना है दोस्तों ये। नौ हजार करोड़ रुपए दोस्तों इसके लिए जो है एडिशनल सपोर्ट दिया गया है, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, यहाँ पे एडिशनल दो लाख करोड़ रुपए दोस्तों बजट में जो है बोले गए थे दिए कि दिए जाएंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों गारंटी फीस में भी दोस्तों कमी की गई है। एक करोड़ तक के लोन पर दोस्तों पचास परसेंट जो है जो है गारंटी फीस कम की गई है, 0.37% पर एनम कर के लेवल पे लाया गया है। दोस्तों गारंटी की जो सीलिंग है वो दो करोड़ से बढ़ा के पांच करोड़ की गई है। और दोस्तों threshold limit for claim settlement without initiation of legal action, बिना किसी लीगल एक्शन के दोस्तों क्लेम सेटलमेंट के जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो दस लाख रुपए बढ़ा के कर दी गई है। दोस्तों बहुत सारी जो है चीजें चेंजेस हुए हैं यहाँ पे। दोस्तों हाल ही में भारत में रेडियो कनेक्टिविटी को बढ़ा देने बढ़ावा देने के लिए अट्ठारह राज्यों और दो यूनियन टेरिटरी में ऑल इंडिया रेडियो के इक्यानवे नए सौ वॉट के दोस्तों एफएम ट्रांसमीटर्स का उद्घाटन किया गया। इक्यानवे दोस्तों ट्रांसमीटर्स लगाए गए। ये नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, प्राइम मिनिस्टर के द्वारा जो उद्घाटन किया गया, क्योंकि भैया इनको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपनी मन की बात बतानी है। हर आ, महीने के आखिरी संडे को ये मन की बात करने के लिए रेडियो पर आते हैं दोस्तों, ठीक है। पचासी डिस्ट्रिक्ट में इसको, पचासी डिस्ट्रिक्ट में इसको इंस्टॉल किया गया है दोस्तों। करीब बीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में इसे किया गया है। इससे वो और ज़्यादा अपनी सौवां एपिसोड बताएंगे और सौवां एपिसोड इन्होंने संडे को बताया। दो करोड़ लोगों को अब और जो है उनकी बात सुननी पड़ेगी दोस्तों। और चार करोड़ तीस लाख घरों को मुहैया कराई जा रही है भारत का सबसे बड़ा डीटीएच प्लेटफॉर्म डीडी दूरदर्शन की फ्री डिश सेवाएं। दोस्तों किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में अंजी खड्ड ब्रिज या नाम का भारत का पहला केबल स्टे रेलवे ब्रिज जो है चार सौ करोड़ रुपए की लागत से तैयार हो जाएगा? तो दोस्तों ये अंजी खड्ड ब्रिज जो केबल सस्पेंशन वाला है दोस्तों, ये रेलवे ब्रिज है। ये बारामूला जो है दोस्तों उधमपुर वाले लिंक पर दोस्तों जो है बनाया जा रहा है और अंजी नदी के ऊपर बनाया गया है दोस्तों, ठीक है। अंजी नदी के ऊपर बनाया गया है जो चार सौ तिहत्तर मीटर लंबा है दोस्तों। इसकी कुल लंबाई सात सौ पच्चीस मीटर है। कटरा से रियासी को जोड़ देगा दोस्तों। छियानवे केबल यूज किए गए हैं इसमें। और दोस्तों ये याद रखिए तो इसी पर दोस्तों चिनाब नदी पर एक पुल बना था जो वो भी रेलवे वालों ने ही बनाया था। ये भी रेलवे ब्रिज है, वो भी रेलवे ब्रिज है। वो दुनिया का सबसे ऊंचा आर्क ब्रिज था, वो दुनिया का सबसे ऊंचा आर्क ब्रिज था दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। दोस्तों उस बैंक का नाम बताइए जिसने हाल ही में पांच करोड़ तक के सोलर लोन को पेश करने के लिए रेडिंगटन के साथ टाई अप किया। किसके साथ टाई अप किया मेरे दोस्त? रेडिंगटन के साथ। भैया एक बार लाइक करके शेयर करना, लाइक की संख्या कम तो नहीं है भाई, मैं तो रिफ्रेश करके देखा नहीं अभी तक, बताओ तुम लोग। इतना तगड़ा कंटेंट जो है मैं तुम लोग को दे रहा हूं, फटाफट से सब लोग एक बार लाइक कर दो, भूल जाते हो ना तुम लोग। तो दोस्तों यहाँ पे एसबीआई के साथ टाई अप हुआ है रेडिंगटन का, पांच करोड़ तक का सोलर लोन एसबीआई देगा। ओके, एसबीआई ने अपने चौथा स्टार्टअप सेंटर भी बीकेसी बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में खोला है, जहां पे दोस्तों एप्पल ने अपना पहला सेंटर खोला था बीकेसी वाला। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। दोस्तों अभी ग्रीन अवार्ड दिया गया, ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड दिया गया दोस्तों। तो इसमें जो है तीसरा पॉइंट छोड़ के दोनों पॉइंट सही हैं कि वेदांता को दिया गया दोस्तों global gold award environment policy में और मैनेजमेंट कैटेगरी में। वेदांता दोस्तों फॉक्सकॉन के साथ मिलकर के सेमीकंडक्टर पार्क गुजरात में बना रही है। वेदांता की जिंक कंपनी दोस्तों जयपुर में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बना रही है। वेदांता के मालिक अनिल अग्रवाल को दोस्तों जो है कनाडा में अवार्ड मिला है दोस्तों, और ये जो है वेदांता के मालिक के नाम से जयपुर के स्टेडियम का नाम रहेगा। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है, क्लियर। उसके बाद पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन ने दोस्तों जो है सीएसआर कैटेगरी में अवार्ड जीता, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में अवार्ड जीता है। ओके, क्लियर है, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। दोस्तों जो है यहाँ पे ये जो प्रोग्राम हुआ था ये ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन लंदन द्वारा हुआ कहाँ पे था? मियामी इंटरनेशनल एयरपोर्ट अमेरिका में यह अवार्ड हुआ था, जहां भारत की वेदांता और पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन के अलावा दोस्तों एक और कंपनी ने अवार्ड जीता था, उस कंपनी का नाम है चेन्नई मेट्रो, जिसने दोस्तों जो है इन्वायरमेंट पॉलिसी कैटेगरी में अवार्ड जीता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है, चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों ए माधव राव को किस कंपनी ने अपने हेड के रूप में अपॉइंट किया है? तो दोस्तों ए माधव राव को भारत डायनेमिक लिमिटेड ने दोस्तों अपना हेड बनाया है। भारत डायनेमिक लिमिटेड हैदराबाद की है, सारी मिसाइलें यही बनाती है संस्था, डीआरडीओ परीक्षण करती है और ये बनाती है। डीआरडीओ भी कुछ मिसाइल्स बनाती हैं, लेकिन ज्यादातर मिसाइल भारत डायनेमिक लिमिटेड ही बनाती है दोस्तों। ठीक है, क्लियर है, चलिए दोस्तों किस अमेरिकन कंपनी ने फर्स्ट रिपब्लिक बैंक के संसाधन खरीदे जिसके परिणाम स्वरूप तीसरा फाइनेंशियल कोलैप्स हुआ? तीसरा फाइनेंशियल कोलैप्स भी अमेरिका में हो गया, यानी तीसरा बैंक डूबा है दोस्तों। पहला बैंक डूबा था सिलिकॉन वैली बैंक, जो कि दोस्तों अमेरिका का सोलहवें नंबर का बैंक था। उसके बाद दोस्तों सिग्नेचर बैंक डूबा, और अब दोस्तों जो है तीसरा बैंक कौन सा डूबा है दोस्तों?
कौन सा है? First Republic Bank, First Republic Bank, First Republic Bank FRB खरीदा किसने है? जेपी मॉर्गन चेज ने खरीदा है। जेपी मॉर्गन जो है वो जीएसआईबी है, ग्लोबल सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक, यानी कि दुनिया का सबसे बेस्ट बैंक जो है यही, सबसे इंपॉर्टेंट बैंक यही है, अमेरिका का सबसे बड़ा बैंक यही है। 2008 में दोस्तों अमेरिका का सबसे बड़ा बैंक डूबा था जिसका नाम था लेहमन ब्रदर्स, लेहमन ब्रदर्स, ठीक है, क्लियर है। चलिए ये चीज अच्छी है, वहां के जो सबसे बड़े बैंक है वो कहीं पे बैंक नहीं लिखे हैं, जैसे JP Morgan Chase and company, bank नहीं लिखा हुआ, लेहमन ब्रदर्स बैंक नहीं लिखा था, क्या बात है, बहुत बढ़िया। दोस्तों समाज में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बढ़ते खतरों के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए किसने गूगल को छोड़ दिया? तो गूगल के फाउंडर हैं लैरी पेज और सर्जी ब्रिन, इन्होंने नहीं छोड़ा है, जेफरी हिंटन ने छोड़ा है। दोस्तों जेफरी हिंटन को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का गॉड फादर कहा जाता है दोस्तों, god father of artificial intelligence. लेकिन ये जो चैट जीपीटी और ये सब चीजें आ रही हैं, इससे बहुत ज्यादा नौकरियों को खतरा है, बहुत ज़्यादा लोग अपने इनोवेशन का भी यूज़ नहीं करेंगे, अपने दिमाग का यूज़ नहीं करेंगे। जैसे अब आजकल कौन जोड़ने के लिए जो है दिमाग लगाता है, सर कैलकुलेटर उठा लेते हैं, मोबाइल में कैलकुलेटर। बहुत सारी चीज़ें दोस्तों जो है ये इंसानों की जो है मैन पावर को दोस्तों जो है प्रभावित करेगा। तो दोस्तों इन्होंने जो है बोला था कभी इसका ये इतना भी गंदा यूज़ होगा, ये नहीं सोचा था इन्होंने। दोस्तों महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने हाल ही में किस देश में मराठा योद्धा राजा छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो दोस्तों ये किया गया है मॉरिशस में। दोस्तों मॉरिशस के ही प्रधानमंत्री प्रवीण जगन्नाथ जी भारत आए थे, जामनगर में उन्होंने global centre for traditional medicine का उद्घाटन किया था। छत्रपति शिवाजी महाराज की एक मूर्ति आगरे के किले के सामने भी लगाई गई थी दोस्तों उनके जन्म शताब्दी पर। दोस्तों इंडियन आर्मी ने सैन्य बलों के किस डिवीजन में पांच महिला अधिकारियों को अपॉइंट किया है? पांच महिला अधिकारियों को अपॉइंट किया गया है दोस्तों आर्टिलरी रेजिमेंट में। इन पांचों महिला अधिकारियों को मेरे भाई आर्टिलरी रेजिमेंट, और आर्टिलरी का मतलब हो गया भाई साहब बम, गोला बारूद, तो दोस्तों वहां पे किया गया। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों हाल ही में राजस्थान में कितने नए वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन रिजर्व जो है दोस्तों जोड़े गए हैं? तो तीन नए wild life conservation reserve Rajasthan में बन गए हैं दोस्तों। अब यहाँ पे 26 wild life conservation reserve Rajasthan में हो गए हैं। ओके, क्लियर है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
बारा में सोरसन, जोधपुर में खिचन और भुलवाड़ा में हमीरगढ़ हैं दोस्तों। ये तीन वाइल्ड लाइफ संरक्षण रिजर्व हैं। वैसे फेमस कुछ हैं, टोंक में बिसलपुर, बीकानेर में जोधबीड़ और दोस्तों झुंझुनू में खेताड़ी और पाली में जवाई बांध तंदुआ जो है रिजर्व है दोस्तों, ठीक है। दोस्तों अगर हम लोग बात करें राजस्थान, अरे राजनाथ सिंह जी ने गिफ्ट दिया है किसी देश को फास्ट पेट्रोल वेसल और लैंडिंग क्राफ्ट, एक तेज गश्ती पोर्ट और एक लैंडिंग क्राफ्ट इंडिया की तरफ से गिफ्ट के रूप में किस देश को दिया गया है? तो दोस्तों ये मालदीव को दिया गया। मालदीव हमारा मित्र देश है, हम उसकी हमेशा से मदद करते रहते हैं। कोई भी दोस्तों, चाहे पहली कोरोना की मदद पहुंची हो तो मालदीव ही पहुंची थी, है ना। तो अब मालदीव से जब लोगों को बचा के लाया गया था तो उस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन समुद्र सेतु। दोस्तों वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग कितनी है? इंडिया की रैंकिंग है 161। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स जो वर्ल्ड बैंक की है उसमें इंडिया की रैंकिंग 38 है। और दोस्तों वर्ल्ड वेल्थ की सबसे अमीर जो सिटी है वो न्यूयॉर्क है, मुंबई भारत की है और वो 21वें नंबर पे, दिल्ली 36वें, कोलकाता 63वें और हैदराबाद 65वें नंबर पे। World most criminal country ranking में दोस्तों इंडिया 77 पे है और टॉप पे है वेनेजुएला, ठीक है। आतंकवादियों वाली में इंडिया 13वें नंबर पे है और अफगानिस्तान टॉप पर है। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भारत की रैंकिंग 5वीं है, अमेरिका टॉप पर है। आर्ट एंड कैपिटल में 144वीं है, यूएई टॉप पर है। और हेनले पासपोर्ट में एक सौ अरे एटी फाइव है और जापान टॉप पे। वर्ल्ड हैप्पीनेस में इंडिया की रैंकिंग 126 है और फिनलैंड टॉप पर है और लास्ट में अफगानिस्तान है दोस्तों, ठीक है। दोस्तों एटॉमिक एनर्जी कमीशन के हेड के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? तो दोस्तों अजीत कुमार मोहंती को अपॉइंट किया गया। अजीत कुमार मोहंती कौन थे दोस्तों? तो ये भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के डायरेक्टर हैं। दोस्तों भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर कहां पर है ये भी पूछा जाता है। बार्क है कहां पे? ट्रॉम्बे में है, ट्रॉम्बे में है। ये क्वेश्चन स्टैटिक जीके का बहुत इंपॉर्टेंट है। अजीत मोहंती की तरह दोस्तों दीपक मोहंती पीएफआरडीए के हेड बन गए। क्या है? पीएफआरडीए के हेड बन गए। दोस्तों परमाणु ऊर्जा विभाग सीधे प्रधानमंत्री कार्यालय के अंतर्गत आता है, क्योंकि भैया परमाणु ऊर्जा मंत्री कौन है? मोदी जी हैं। स्पेस मिनिस्टर कौन है? वही है, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज और याद रखिएगा, जो दोस्तों इसका चेयरमैन रहता है एटॉमिक एनर्जी कमीशन का, वही सेक्रेटरी बन जाता है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक का। जैसे कि जो इसरो के हेड होता है वही स्पेस डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी हो जाता है। जैसे एस सोम एस सोमनाथन जी, देखो भाई, जैसे अब मैं तुमको पूरा डिटेल में बताता हूँ। जैसे कि होम मिनिस्ट्री का कोई सेक्रेटरी होगा, फॉरेन मिनिस्ट्री का सेक्रेटरी कोई होगा, डिफेंस मिनिस्ट्री का सेक्रेटरी कोई होगा। अब कोई क्या होगा, गिरधर अरमाने हैं और फॉरेन सेक्रेटरी के विनय मोहन क्वात्रा है। खैर, वैसे ही दोस्तों हर मिनिस्ट्री में सचिव होगा, तो एटॉमिक मिनिस्ट्री का जो सचिव है वो कौन, इसरो का हेड। और न्यूक्लियर मिनिस्ट्री का जो है दोस्तों सचिव कौन है, सेक्रेटरी कौन है, तो जो भी दोस्तों एटॉमिक एनर्जी कमीशन का हेड होगा वही होगा। देखो कितनी बढ़िया स्टैटिक जीके मैंने तुम लोग को पढ़ा दिया ना, इसको कहते हैं एक्स ऑफिशियो, यानी इस वजह से यहाँ पे है, ये है इसलिए ये है। जैसे नीति आयोग का अध्यक्ष कौन, प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर इसलिए वो ये नीति आयोग के हेड है। सीएसआईआर का हेड कौन, प्राइम मिनिस्टर। राज्यसभा का सभापति कौन, जो भी वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होगा वही होगा। ठीक है, मजा आया कि नहीं मजा आया? अगर तुम अब जो है लाइक कर सकते हो, अब अगर तुमको सच में एक अच्छी जानकारी मिल गई है तो। Bharat earth mover medical limited, जो अर्थ मूवर्स लिमिटेड के हेड शांतनु रॉय बन गए। चलो अगर अभी भी तुम लोग को लग रहा है कि नहीं सर शेयर करने लायक तो इन्फॉर्मेशन नहीं थी, केवल लाइक करने लायक थी, तो एक और सुन लो। एनटीआरओ दोस्तों, नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जो कि आपके दोस्तों एकदम जो रॉ और आईबी की तरह दोस्तों इंपॉर्टेंट है, जो टेक्निकल असिस्टेंस देता है जितने भी हमारे जो है खुफिया मिशन होते हैं, उसके हेड दोस्तों जो है अरुण सिन्हा बन गए हैं। कैबिनेट सेक्रेटरी के अंतर्गत डायरेक्ट आती है दोस्तों ये ऑर्गेनाइजेशन। टाटा इलेक्ट्रॉनिक के हेड सी सीईओ और एमडी जो है दोस्तों ये रणधीर ठाकुर बने। टीसीएस के हेड राजेश गोपालन की जगह के कृति वासन बने। ठीक है, अब तो शेयर बनता है, नहीं अब तो शेयर बनता है। इतनी अच्छी जानकारी मैंने तुम लोग को दे दी है। ठीक है, क्लियर है। पीएफआरडीए के हेड दोस्तों दीपक मोहंती हैं और दोस्तों अजीत कुमार मोहंती हैं और सिद्धार्थ मोहंती हैं। भाई साहब मोहंती लोगों का कुछ हमें लग रहा है सेटिंग बन गया है अंदर। जैसे पहले जो व्यापारियों में मोदी लोगों का सेटिंग था, वैसे मोहंती लोगों का कुछ सेटिंग नियुक्तियों में हो गया है। सब मोहंती लोग सेट हो रहे हैं दोस्तों जगह जगह पर। तो दोस्तों ट्राई बेकर में रूस के इयॉन को हराकर सेवनटीन्थ वर्ल्ड चैंपियन कौन बन गया है? दोस्तों शतरंज में, चेस में वर्ल्ड चैंपियन चाइना का डिंग लीरेन बन गए हैं दोस्तों। और देखा जाए तो मैग्नस कार्लसन जो हैं ये बेचारे ऐसे जो उदास हो गए हैं बहुत बुरी तरीके से दोस्तों। और नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन जो 10 साल से इस साम्राज्य पे कब्जा किए हुए थे, विश्वनाथन आनंद से दोस्तों जो है इन्होंने ये खिताब छीना था 10 साल पहले। अब दोस्तों जो है उसे जो है चाइना के पहले लड़के ने छीन लिया है, डिंग ने। डिंग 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 लीरेन, डिंग लीरेन। चेस का ओलंपियाड दोस्तों इंडिया में हुआ था इस बार। दोस्तों बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली मेंस डबल कौन है? पहली भारतीय पुरुष युगल जोड़ी दोस्तों सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी। और ये तो तुक्का भी मारा जा सकता है, इस समय इसको कोई नहीं हरा पा रहा है। थॉमस कप इन लोगों ने जीत लिया, वर्ल्ड चैंपियनशिप इन्होंने जीत ली, इनको तो कोई नहीं हरा पा रहा है। ये जोड़ी याद रखिए बस, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी <clears throat> दुनिया की नंबर वन जोड़ी है दोस्तों, ठीक है। दोस्तों उस बैंक का नाम बताइए जिसने सीनियर सिटीजन के लिए शुभ आरंभ जमा योजना शुरू करी है। शुभ आरंभ जमा योजना दोस्तों शुरू करी है बैंक ऑफ इंडिया ने, ठीक है। बैंक ऑफ इंडिया के हेड अभी कौन बने? रजनीश कर्नाटक, ठीक है, ओके। अभी अमृत कलश नाम से दोस्तों एफडी जो है एसबीआई ने लॉन्च करी थी। अमृत कलश नाम से एफडी जो है किसने लॉन्च करी थी दोस्तों? एसबीआई ने लॉन्च करी थी, ठीक है, क्लियर है। चलिए दोस्तों, हाल ही में भारतीय ओलंपिक संघ द्वारा तदर्थ समिति में किस व्यक्तित्व को नामित किया गया है? दोस्तों भारतीय ओलंपिक संघ का जो है, ने कहा है कि रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का चुनाव होने वाला है, तो अब भाई इसमें रेसलर्स जो है बवाल कर रहे हैं, तो वहां पे एक कमेटी बनाई जाएगी जो कि इसके पूरे प्रक्रिया को देखेगी दोस्तों। तो इस कमेटी के हेड कौन है दोस्तों? तो यहाँ दो लोग हैं, सीमा सुमा सिरूर और भूपेंद्र सिंह बाजवा दोस्तों यहाँ पर हैं, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। दोस्तों भारतीय ओलंपिक संघ के वैसे हेड कौन है? तो भारतीय ओलंपिक संघ में जो हेड हैं दोस्तों वो हैं पीटी उषा। अभी दोस्तों एक कमेटी और बनाई गई थी, अगर आपको याद हो तो एक कमेटी जो है दोस्तों और बनाई गई थी जिसमें कि बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ जांच कर रही थी जो कमेटी, उस कमेटी की हेड थी एमसी मैरी कॉम। कौन थी मेरे भाई? एमसी मैरी कॉम हेड थी, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पे दोस्तों जो है ये जो है जो खिलाड़ी हैं दोस्तों ये हरियाणा वाले, ये चाहते हैं कि फेडरेशन जो है वो हरियाणा के पास आ जाए, क्योंकि अभी जो नियम बदले गए हैं रेसलिंग में, जो बृजभूषण शरण सिंह ने नियम बदले हैं कि कोई भी ओलंपिक खिलाड़ी अगले ओलंपिक के लिए डायरेक्ट क्वालिफाई नहीं कर जाएगा, उसको नेशनल लड़ना पड़ेगा, क्योंकि पिछले ओलंपिक में किसी भी पहलवान ने कोई पदक लाके नहीं दिया था।
और इसकी वजह से दोस्तों बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ा था, बहुत ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ा था दोस्तों आ, इंडिया को। और विनेश फोगट अपने मनमानी भी कर रही थी। तो अब इन लोगों ने मिलके बृजभूषण शरण सिंह से बदला लेने के लिए जो है एकदम एकजुट हो गए, जितने भी ओलंपियन हैं, क्योंकि ये नेशनल लड़ना नहीं चाहते हैं। तो अब ये तरीके तरीके से आरोप भी लगा रहे हैं कि आ, ताकि बृजभूषण शरण सिंह को जेल हो जाए और जो है उसके खिलाफ जो है अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी याचिका खारिज कर दी इनकी कि भैया जांच चल रही है, एफआईआर हो गया है, अब जो काम करना है दिल्ली पुलिस करेगी, आपको जो है कब कोई मैटर है तो जाइए हाई कोर्ट या फिर लो, लोअर कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में आ गए थे ये लोग, तो एफआईआर करवा दिया डीवाई चंद्रचूड़ जी ने। अब इसके बाद जो भी चीज़ है उनकी बात को नहीं सुना और कंप्लीट कर दिया पिटीशन को कि कंप्लीट होगा, डिस्पोज कर दिया। बोला अब कोई दिक्कत है निचले कोर्ट में जाइए। दोस्तों भारत के उस व्यक्तित्व का नाम बताइए जो हाल ही में गोल्डन ग्लोब रेस को पूरा करने वाला पहला भारतीय और एशियन बन गया है। पहला भारतीय एशियन बन गया जो दुनिया भर में सिंगल नौकायन दौड़ा। दोस्तों ये 235 दिन का की दौड़ है, रेस है, यानी एक साल में 365 दिन होते हैं, 165 दिन होते हैं दोस्तों। और यहाँ पे जो है ग्लोबल गोल्डन ग्लोबल रेस में सेकंड पोजीशन लाए हैं अभिलाष टॉमी जो है, ये सेकंड पोजीशन लाए हैं दोस्तों। 236 दिन में इन्होंने कंप्लीट किया है। और दोस्तों जो है एक फ्रांस के हैं, क्या नाम है उनका, सेबल्स डी ओलोने से, वह दोस्तों जो है पहले नंबर पे आए हैं। नहीं, दक्षिण अफ्रीका के कर्स्टन नेउसाफर जो है वो पहले स्थान पर आए हैं। वो पहली नहीं, ये पहली महिला है। फ्रांस में लेस, क्या लिखा हुआ है मुझे तो ये इसका नाम ही नहीं समझ में आ रहा है। तो दोस्तों भारत के जो अभिलाष टॉमी है ये हैं आपके नेवी ऑफिसर। अच्छा, फ्रांस में ये प्रोग्राम हुआ है, फ्रांस में ये प्रोग्राम हुआ है और जिसने पहला स्थान हासिल किया है वो एक लड़की है जिसने दोस्तों 235 दिन में से किया, साउथ अफ्रीका की कर्स्टन नियोशाफर है। ओके, क्लियर है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा हाल ही में जारी की गई बुक रिफ्लेक्शन के लेखक कौन है? रिफ्लेक्शंस बुक बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकती है। इसे निर्मला सीतारमन ने दोस्तों जो है किया है, इनॉग्रेट। और दोस्तों नारायणन वघुल जो है इसके लेखक है रिफ्लेक्शंस के, ठीक है। नारायण वघुल जो है दोस्तों इसके लेखक है, जो कि इमिनेंट बैंकर रहे हैं, आईसीसी बैंक के चेयरमैन रहे हैं, आईसीसी बैंक के चेयरमैन रहे हैं, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। नारायण वघुल को 2010 में पद्म भूषण भी मिल चुका है। दोस्तों कौन सा देश भारत की स्टील मिल्स को, इस्पात मिलों को जो है सबसे ज्यादा सप्लाई कर रहा है? पीसीआई, पल्वराइज्ड कोल इंजेक्शंस। तो दोस्तों इस समय हम रशिया को फायदा पहुंचा रहे हैं, रशिया ही सबसे ज्यादा फर्टिलाइजर हमें दे रहा है, सबसे ज्यादा हथियार भी हम रशिया से मंगा रहे हैं और सबसे ज्यादा ऑयल भी हम रशिया से ही मंगा रहे हैं, रशिया से ही मंगा रहे हैं, ठीक है, क्लियर है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों अप्रैल में अपनी वार्षिक रिपोर्ट में यूएस इमिग्रेशन कस्टम एनफोर्समेंट के अनुसार भारत ने अमेरिका में जो है छात्रों को भेजने में टॉप कर लिया है और उसने चाइना को पीछे कर दिया है। किसको पीछे कर दिया मेरे भाई? चाइना को पीछे कर दिया है, ठीक है, ओके। दोस्तों जहां पे भारत से जो है चौसठ हजार छात्र गए, वहीं से दोस्तों चाइना से चौबीस हजार छात्र गए हैं। तो दोस्तों जो है यहाँ पे भारत ने टॉप किया है, सबसे ज्यादा स्टूडेंट भारत से गए हैं। दोस्तों आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक ने कितनी क्रेडिट ग्रोथ करी है? क्रेडिट ग्रोथ का मतलब लोन में कितनी वृद्धि हुई है? तो दोस्तों 15.4% की वृद्धि हुई है, 15.4% की दोस्तों जो है क्या हुई है, वृद्धि हुई है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा सभी को, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। दोस्तों बाफ्टा अवार्ड में सर्वोच्च सम्मान बाफ्टा फेलोशिप से एक भारतीय मूल की दोस्तों मीरा स्याल को सम्मानित किया गया। जो है मीरा स्याल जो है दोस्तों वो ब्रिटेन में टीवी सीरियल्स में काम करती हैं दोस्तों, उन्हें दोस्तों जो है सम्मानित किया गया, जो पंजाब में पंजाबी माता पिता से पैदा हुई हैं। दोस्तों कुछ अगर अवार्ड्स की बात की जाए तो डॉक्टर यू राम पिलारी सेट्टी को दोस्तों लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है, ठीक है। और दोस्तों गोल्डमैन इन्वायरमेंट अवार्ड जो है वो अलेजेंड्रा कोराप को मिला, अमेजॉन का ये अवार्ड है। लिपजिंग बुक प्राइज दोस्तों रशियन पोएट मारिया स्टेपानोवा को मिला दिया गया है। दोस्तों ओरियन एक्सरसाइज में पहली बार एक जो है रफेल पायलट, महिला पायलट दोस्तों भाग ले रही हैं शिवांगी सिंह। ये किस राज्य से संबंधित है? दोस्तों अभी विदेश में एक एक्सरसाइज में भाग ली थी अवनी चतुर्वेदी जी, जो कि वीर गार्जियन में जापान में दोस्तों भाग ली थी। अब ये दोस्तों शिवांगी सिंह है तो वैसे बनारस की पढ़ी लिखी, लेकिन ये है मूलतः बिहार की, फतेहाबाद की। ऐसी दरभंगा की दोस्तों भावना कंठ थी जिन्होंने रिपब्लिक डे में परेड में पहली बार सलामी दी थी। अगले साल शिवांगी सिंह ने दी थी। अभी दीपिका मिश्रा गैलेंट्री अवार्ड्स पाने वाली पहली महिला पायलट है और शिवा चौहान सियाचिन ग्लेशियर पर जाने वाली पहली दोस्तों जवान है, महिला जवान। दोस्तों गृह मंत्रालय ने इंडियन आर्मी के भोजन में कौन सा अनाज शामिल कर दिया है? तो बाजरे को शामिल किया है दोस्तों, जो कि सुपर फूड है। श्री अन्ना नाम से योजना हम लोग चला रहे बाजरे के लिए। मिलेट्स एक्सपीरियंस सेंटर दोस्तों दिल्ली हाट में खुला है दिल्ली में। और दोस्तों अभी जो है संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ने भी प्रोग्राम किया था बाजरे पर और बाजरे के फूड्स बना बना के खिलाए थे सारे सीईओ मेंबर्स के शेफ्स ने। और दोस्तों अगर बात करें तो बाजरे का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है इंडिया। और दोस्तों बाजरे का वर्ष जो है पूरी दुनिया मना रही है 2023 को, और दो दिवसीय बाजरा महोत्सव आगरा में मनाया गया। मिलेट्स मिशन छत्तीसगढ़ में दोस्तों चलाया गया। ठीक है, क्लियर है। प्राज कह रहे सर आपकी वीडियो आज लाइव देख रहा हूँ, वैसे रिकॉर्डेड ही देख पाता हूँ, इसीलिए मैं संडे को क्लास करता हूँ ताकि मेरे जो बच्चे जो बिजी हैं, कहीं जॉब कर रहे हैं, वो जो नहीं देख पाते लाइव, वो आज देख लिया करें। दोस्तों वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस देश में एशियन डेवलपमेंट बैंक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की छप्पनवीं एनुअल जनरल मीटिंग में हिस्सा लिया? वैसे एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर फिलीपींस मनीला में है, लेकिन दोस्तों साउथ कोरिया के इंचियोन में ये जो है दोस्तों मीटिंग हुई है। ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग जो है वो वहाँ पे। एशियन डेवलपमेंट बैंक के हेड है मसत्सुगु असाकावा और दोस्तों वाइस प्रेसिडेंट है अशोक लवासा। और एशियन डेवलपमेंट बैंक 19 दिसंबर 1966 को आई थी और नाइन्टी, अरे, 68 कंट्रीज इसकी मेंबर हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक की। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। आखिरी मेंबर जो अड़सठवां मेंबर है ये न्यूई दोस्तों चुना गया है एशियन डेवलपमेंट बैंक का। ओके दोस्तों, किस बैंक ने बिजनेस करस्पॉन्डेंट और बिजनेस फैसिलिटेटर्स को सपोर्ट करने के लिए, बनाने के लिए, अपॉइंट करने के लिए एक डिजिटल डिस्ट्रीब्यूशन प्लेटफॉर्म स्मार्ट साथी पेश किया है? दोस्तों बिजनेस करस्पॉन्डेंट के होते हैं जहां पे बैंक नहीं होते वहां यही जो है फ्रेंचाइजी दे दिया जाता है, कमीशन पे काम करते हैं ये लोग, बिजनेस करस्पॉन्डेंट या बिजनेस फैसिलिटेट, फैसिलिटेटर्स, और अकाउंट खुलवा के लाते हैं। तो ये डिजिटल डिस्ट्रीब्यूशन प्लेटफॉर्म स्मार्ट साथी दोस्तों जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे काम करेगी, ये एचडीएफसी बैंक ने लॉन्च किया है दोस्तों। ठीक है, तो जितनी भी उनको सर्विस है वो दोस्तों वो बताने में उनको आ, हेल्प करेगी स्मार्ट साथी, जो उनके साथ हमेशा रहेगा, जो क्योंकि वो सारी चीज़ें नहीं जानते तो स्मार्ट साथी उनको बताएगा।
एचडीएफसी बैंक के हेड शशिधर जगदीशन है, चेयरमैन है अतनु चतुर्वेदी। 1994 में आई थी, इसमें एचडीएफसी मर्ज होने वाली है जो 1977 की है। दोस्तों कुछ बैंकिंग के अगर फैसिलिटीज़ की बात करें तो केनरा बैंक ने रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के साथ डिजिटल फॉर्म सबमिशन के लिए टाई अप किया, फॉर्म 15G 15H, जो कि दोस्तों टीडीएस से बचने के लिए होता है, इंटरेस्ट जो अमाउंट मिलता है उसको माफ़ करने के लिए। दोस्तों एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने वीडियो बैंकिंग शुरू करी है और सिटी यूनियन बैंक जिसके हेड अभी एन कामाकोडी बने हैं, वो first voice biometric authentication banking app launch किया, वॉइस बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन, ठीक है। और एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के नए हेड बने हैं दोस्तों, या दोबारा बने हैं संजय अग्रवाल, जिन्होंने वीडियो बैंकिंग के थ्रू बिल पेमेंट शुरू किया है। कर्नाटका बैंक के नए हेड बने हैं दोस्तों शेखर राव, जिन्होंने केबीएल सेंटेनरी उत्सव मनाना शुरू किया है। होम लोन कैंपेन है। सेंटेनरी का मतलब होता है शताब्दी महोत्सव, ठीक है। दोस्तों नैसकॉम के हेड बने गए हैं अनंत माहेश्वरी। नैसकॉम जो कि दोस्तों सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री का उद्योग संगठन है, ये माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के भी हेड हैं दोस्तों, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ओके दोस्तों मिस्र के काहिरा में, इजिप्ट के कायरो में international shooting sports federation world cup में गोल्ड मेडल किसने जीता है? आईएसएसएफ दोस्तों वर्ल्ड कप में गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो ये मैराज अहमद खान ने जीता है। किसने जीता है मेरे भाई? मैराज अहमद खान ने जीता है, याद रखिएगा, पहला गोल्ड इंडिया के लिए। दोस्तों आसियान जिसमें 10 कंट्रीज मेंबर है, इंडिया मेंबर नहीं है, जिसका हेडक्वार्टर जकार्ता इंडोनेशिया में है, उसने इंडिया के साथ एक मैरीटाइम एक्सरसाइज करी, यानी आसियान के 10 देश और इंडिया अलग, इंडिया उसका मेंबर है नहीं। तो दोस्तों जो है यहाँ पे ये सिंगापुर में हुआ है, ये एक्सरसाइज पहला संस्करण हुआ है सिंगापुर में। दोस्तों ऊपर तंजानिया का नाम लिखा हुआ है, तंजानिया दोस्तों आईआईटी मद्रास ने तंजानिया में अपना इंटरनेशनल कैंपस ओपन किया है। तंजानिया के साथ अभी हमारा इंटरनेशनल ट्रेड सेटलमेंट हुआ है कि आप वॉस्ट्रो अकाउंट खोल करके इंडिया में डॉलर की जगह रुपए में एक्सरसाइज कर सकते हैं, डॉलर की जगह रुपए में एक्सरसाइज कर सकते हैं। आईएनएस सतपुड़ा, आईएनएस दिल्ली दोस्तों वहां पे पहुंचा है सिंगापुर के चांगी नेवल बेस पर। सिंगापुर का चांगी एयरपोर्ट दोस्तों बेस्ट एयरपोर्ट माना जाता है, दुनिया के बेस्ट एयरपोर्ट में आता है। सिंगापुर में ही आज़ाद हिंद फौज की स्थापना 1943 में हुई थी। सिंगापुर पांचवा सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है और सिंगापुर सबसे ज़्यादा एफडीआई हमें देता है।
दोस्तों अगर कुछ एक्सरसाइजेस की बात करें तो अजय वॉरियर भारत और यूके के बीच में, यूके में सेलिसबरी में हुआ। लॉक सील जो नाटो ने कराया दोस्तों टैलिन इस्टोनिया में। इनियोचोस दोस्तों भारत, भारत और ग्रीस के एयरफोर्स के बीच में ग्रीस में हुआ। एक्सरसाइज कवच दोस्तों ये Indian navy, army, air force, coast guard, इन लोगों ने अंडमान निकोबार कमांड में किया। और कोप इंडिया दोस्तों जो भारत और अमेरिका के बीच में एक्सरसाइज होती है कोप इंडिया, ये दोस्तों वेस्ट बंगाल में हुआ है, ठीक है। और कोंकण एक्सरसाइज जो है दोस्तों इंडिया यूके के बीच में, वो अरब सागर में हुआ है दोस्तों, ठीक है। ऑपरेशन कावेरी था दोस्तों जो सूडान वाला था, ठीक है, ठीक है। और ऑपरेशन दोस्त था तुर्की वाला। और ऑपरेशन गंगा था आपका यूक्रेन वाला। और ऑपरेशन देवी शक्ति था अफगानिस्तान वाला। ऑपरेशन फ्लड कहाँ का था दोस्तों ये बताइए। कलेक्टिव स्पिरिट कंक्रीट एक्शन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इस पुस्तक के लेखक है शशि शेखर वेम्पति। दोस्तों जो मन की बात and it influence on India पर यह बुक लिखी गई है। मन की बात हर संडे को हो, हर, हर दोस्तों आखिरी संडे को होता है, आखिरी संडे को होता है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। ग्यारह बजे दिन में। और इसके सौ एपिसोड हो गए, सौ का सिक्का भी मोदी जी ने जारी किया। इनके मन की बात के सौवें एपिसोड में दोस्तों यूनेस्को की जो हेड थी ऑड्रे अजोले, उन्होंने भी स्पीच दी थी। ऑपरेशन फ्लड जो है वो मिल्क रिवॉल्यूशन से रिलेटेड है, बिल्कुल ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था। तो दोस्तों जो है यहाँ पे बहुत सारी बुक्स के नाम लिखे हुए हैं, जिन सारी बुक्स को हम लोग ने यहाँ पे कर लिया है। ह्यूमन कनेक्ट बुक है मनोज गुरसाहिनी जी की। दोस्तों उस साइक्लोन का क्या नाम है जो बंगाल की खाड़ी में दोस्तों उठा है? तो उस साइक्लोन का नाम है दोस्तों साइक्लोन मोचा। साइक्लोन मोचा नाम किसने दिया है दोस्तों? तो ये यमन के द्वारा दिया गया नाम है, साइक्लोन मोचा जो है दोस्तों यमन के द्वारा। रोहित किशन जी यूनेस्को 1944 में नहीं आया था, 16 नवंबर 1945 को आया था, ठीक है।
दोस्तों आईसीसी मेंस टेस्ट में और टी ट्वेंटी की रैंकिंग में कौन सा देश नंबर वन पे है? कौन सा देश नंबर वन पे है दोस्तों? तो इंडिया नंबर वन पे है। और सूर्य कुमार यादव तो टी ट्वेंटी में नंबर वन पे खिलाड़ी भी हैं, है ना। बीसीसीआई के हेड हैं रोजर बिन्नी और आईपीएल के हेड है अरुण सिंह धूमल और आईसीसी के हेड हैं ग्रेग बार्कले। दोस्तों वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में किस देश ने सिक्योरिटी इंडिकेटर कैटेगरी में सबसे खराब पोजीशन हासिल की है? तो सिक्योरिटी इंडिकेटर में दोस्तों जो है भारत की तरफ से जो है इंडिया का सबसे खराब स्थान। वैसे तो 161वीं पोजीशन है, लेकिन पॉलिटिकल इंडिकेटर में 169 है, इकोनॉमिक इंडिकेटर में 155 है, लेजिस्लेटिव इंडिकेटर में 144वीं है, सोशल इंडिकेटर में 143 है। लेकिन जो सबसे नीचे देखिए सोशल इंडिकेटर जो लिखा हुआ है उसमें 172वीं पोजीशन है और टोटल 180 देश ही है। तो इन ऑप्शन में सीरिया से भी बुरा स्थिति है हमारा सिक्योरिटी इंडिकेटर में, यानी मीडिया को हम सिक्योरिटी नहीं दे पा रहे हैं, सीरिया वाले दे दे रहे हैं, पाकिस्तान वाले दे दे रहे हैं, म्यांमार वाले दे दे रहे हैं। कौन है ये लोग, कौन है रिपोर्ट बनाने वाले? भाई उनको बुलाओ जरा, मिले हम जरा उनसे। तो दोस्तों वैसे तो इंडिया की पोजीशन जो है एक एक सौ इकसठवीं है, ठीक है, लेकिन सुरक्षा संकेतक कैटेगरी में भारत की पोजीशन 172वीं कर दिया है। तो ये भाई साहब केवल 8 देशों से अच्छी है, बाकी सबसे खराब है। भारत, चीन, Mexico, Iran, Pakistan, Syria, Yemen, Ukraine और म्यांमार को छोड़कर अन्य सभी देशों की तुलना में खराब स्थान पर है, जिसमें म्यांमार सबसे कम रैंकिंग वाला है। दोस्तों अगर वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की बात करें तो दोस्तों 3 मई को ये मनाया गया वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, और दोस्तों इकसठवें एक वन सिक्सटी वन पर ये रहा इंडिया, और नॉर्वे टॉप पर रहा। नॉर्वे मुझे लगता है 7 साल से टॉप पर है, बात समझ में आ रही है। लेकिन हमसे अच्छी पोजीशन पाकिस्तान और श्रीलंका की है, जहां लोग एकदम बुरी स्थिति में हैं। पाकिस्तान 150वें स्थान पर है और श्रीलंका 135वें स्थान पर है। भाई साहब क्या किया जाए बताइए। दोस्तों जो है अगर देखा जाए नॉर्वे जो है वो 7वें लगातार साल टॉप किया, उसके बाद दूसरे पे आयरलैंड है, तीसरे पे डे-, डेनमार्क है, चौथे पे स्वीडन है और पांचवें पे फिनलैंड है। अगर दोस्तों हमें, हमें जो है बॉटम से 3 देखने हैं तो 178 पर वियतनाम है, 179 पर चीन, चाइना है, और सबसे आखिरी में दोस्तों नॉर्थ कोरिया है 180वें पोजीशन पे। सब लोग लाइक कर देना भैया, सब लोग लाइक करके एक बार शेयर कर देना अगर जो है सेशन पसंद आ रहा है तो, ठीक है, क्लियर।
दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं रिसेंट रैंकिंग की, तो हम लोग ने ये सब सारी बातें करी हुई हैं। Okay, world most criminal country है दोस्तों जो है वेनेजुएला, जिसमें इंडिया सेवेंटी सेवेंथ नंबर पे है। ओके दोस्तों, कौन सा विश्वविद्यालय है जो कि वाई ट्वेंटी सेमिनार को होस्ट कर रहा है on shared future youth in democracy and governance? तो वाई ट्वेंटी संगोष्ठी का आयोजन दोस्तों कौन कर रहा है? तो ये मणिपुर यूनिवर्सिटी कर रही है। कौन कर रहा है मेरे भाई? मणिपुर यूनिवर्सिटी कर रही है, याद रखिएगा। ओके, क्लियर है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। दोस्तों कौन सा देश 2023 में पहली फ्रेंचाइजी आधारित जो है franchise based global chess league को शुरू कर रहा है? फ्रेंचाइजी बेस्ड, जैसे आईपीएल में फ्रेंचाइजी है बेंगलुरु की, मुंबई इंडियन की, वैसे फ्रेंचाइजी बेस्ड शतरंज लीग शुरू होगा, चेस लीग शुरू होगा। ये कहाँ शुरू होगा? ग्लोबल चेस लीग दुबई में शुरू। कहाँ शुरू होगा मेरे भाई? जो है दुबई में शुरू होगा। ठीक है, क्लियर है? Very good. दोस्तों अभी सेंट्रल यूनिवर्सिटी चयन का शुरू पोर्टल कौन बनाया है? यानी किसी भी प्रोफेसर को अगर कहीं अपॉइंट होना है तो उसको ये पोर्टल खोलना है, देखना है किस यूनिवर्सिटी में वैकेंसी है, वहां आवेदन कर देना है। कोई भी दोस्तों अगर यूनिवर्सिटीज़ में प्रोफेसर बनना चाहता है तो वो आवेदन कर सकता है। इस दोस्तों पता चल जाएगा इस पोर्टल से कि भाई कहाँ वैकेंसी है, किस विभाग में और कैसे किस सब्जेक्ट के प्रोफेसर की ज़रूरत है। तो दोस्तों ये यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने दोस्तों ये इंटीग्रेटेड पोर्टल बनाया है यूजीसी ने। यूजीसी जिसका हेडक्वार्टर बहादुर सफर शाह जफर मार्ग नई दिल्ली में है दोस्तों। ठीक है, बहादुर शाह जफर मार्ग नई दिल्ली में है। ठीक है, क्लियर है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों यूजीसी के चेयरमैन कौन है? एम जगदेश कुमार है। कौन है? एम जगदेश कुमार है। दोस्तों भारत का जो कोल प्रोडक्शन है वो बढ़ गया है दोस्तों। कोल प्रोडक्शन जो है वो बढ़ के जो है दोस्तों करीब 22% की ग्रोथ हुई है अगर 2018-19 से कंपेयर किया जाए लास्ट फाइव ईयर से, तो 728 मीट्रिक टन से आठ सौ तिरानवे मीट्रिक टन हो गया है। ठीक है, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। CBSE said it will include artificial intelligence and machine learning in class 6 to 8. हाँ, क्लास सिक्स से कोडिंग सिखाया जाने लगेगा न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से। ठीक है दोस्तों किस कंपनी ने स्मॉल और मीडियम बिजनेसेस को सपोर्ट करने के लिए एसएमबी सेंट्रल वेबसाइट और एक हेल्पलाइन नंबर दो इनिशिएटिव शुरू किए हैं? तो ये माइक्रोसॉफ्ट इंडिया ने शुरू किए हैं, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के हेड अनंत माहेश्वरी हैं, जो कि दोस्तों आपके नैसकॉम के भी हेड हैं, नैसकॉम के भी हेड। माइक्रोसॉफ्ट के हेड दोस्तों सत्या नडेला है, जिन्हें पिछले साल पद्म भूषण सम्मान मिला था। ये पहली एमएनसी कंपनी है माइक्रोसॉफ्ट जो भारत के ओएनडीसी पर रजिस्टर्ड हुई है। दोस्तों ओएनडीसी यानी जो भारत का ई कॉमर्स बिजनेस शुरू हो रहा है दोस्तों, जिसमें रेजर पे ने अभी पे, पेमेंट एग्रीगेटर के रूप में ज्वाइन किया है। दोस्तों ये हेल्पलाइन नंबर है one eight double zero one zero two one one four seven, जिसपे जो भी दोस्तों बिजनेस है वो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन चाहता है तो वो अपनी जो है चीज़ें पूछ सकता है इस हेल्पलाइन नंबर पर। दोस्तों आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम के लिए फेस ऑथेंटिकेशन सिस्टम जो है किस पेमेंट बैंक ने दोस्तों शुरू किया है? दोस्तों अब आधार में आपका फेस ऑथेंटिकेशन भी आने लगा है, फेस आईडी एक ऐप आ गया है आधार का, क्योंकि रेटिना तो ली ही गई थी आपकी, आयरिस स्कैन हो सकता है दोस्तों। तो आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम में पहले केवल बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन होता था, अब फेस ऑथेंटिकेशन भी होगा और ऐसा करने वाला पहला बैंक एयरटेल पेमेंट बैंक है। वैसे भारत का पहला payment bank Airtel payment bank ही है, है ना। और भारत का पहला जो सरकारी पेमेंट बैंक है वो India post payment bank. Payment bank loan नहीं दे सकते हैं दोस्तों। पेमेंट बैंक अपने पैसे को केवल बैंक में या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में निवेश कर सकते हैं, वो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में पचहत्तर परसेंट और बैंक में पच्चीस परसेंट। और दोस्तों पेमेंट बैंक जो है वो दो लाख रुपए से ज़्यादा के डिपॉजिट भी एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं। दोस्तों फेस ऑथेंटिकेशन आईडी ऐप है यूआईडीएआई का, जो आधार कार्ड बनाती है, और दोस्तों फेस आप रिकॉग्नाइज हो सकता है आपका। आधार नंबर बारह डिजिट के होते हैं दोस्तों। अब भी अगर रिसेंट में कुछ देखा जाए बैंकिंग सेक्टर में तो एचडीएफसी बैंक ने एचडीएफसी बैंक स्मार्ट साथी लॉन्च किया। केनरा बैंक ने दोस्तों जो है रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के साथ टाई अप किया है, याद रखिएगा। ओके, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों G twenty tech sprint RBI ने लॉन्च किया है, किसकी मदद से? तो बीआईएस की मदद से। आरबीआई 1935 में आया था और बीआईएस 1930 में आया था। बीआईएस बेसल स्विट्जरलैंड में है दोस्तों, और यहीं पर बेसल के नियम बनते हैं, यहीं पर बेसल के बैंकों के नियम बनते हैं जिनको पूरी दुनिया को फॉलो करना होता है। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। कोल इंडिया के नए हेड के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? तो दोस्तों ये पीएम प्रसाद को किया गया। किसको किया गया है? पीएम प्रसाद को किया गया दोस्तों, ठीक है।
दोस्तों centre for monitoring Indian economy के अनुसार अप्रैल 2023 में भारत की बेरोजगारी दर कितनी हो गई? तो भारत की बेरोजगारी दर दोस्तों 8.11% हो गई है, जो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है दोस्तों। अभी तक पिछले तीन महीने के देखे जाए तो सात परसेंट से ज़्यादा नहीं थी। तो दोस्तों शहरी बेरोजगारी के बढ़ने की वजह से अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट जो 9.81% हो गया, जबकि रूरल वाला तो कम हुआ है, लेकिन अर्बन वाले के बढ़ने की वजह से ये हमें बेरोजगारी की दर दिख रही है 8.11%। ओके, क्लियर है? तो ये याद रखेंगे दोस्तों। दोस्तों भारती एयरटेल ने किस देश की टेलीकॉम कंपनी का विलय करने की घोषणा की है? तो श्रीलंका की कंपनी को भारती एयरटेल दोस्तों जो है एक्वायर कर लेगी। श्रीलंका की उस कंपनी का नाम है डायलॉग एक्सियाटा। डायलॉग एक्सियाटा दोस्तों इसका नाम है, उसे याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। ये श्रीलंका की स्थिति इस समय खराब है। श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे लेजिस्लेटिव कैपिटल है, कोलंबो इसकी जुडिशियल और एग्जीक्यूटिव कैपिटल है, रुपीज यहाँ की करेंसी है। रानिल विक्रमसिंघे राष्ट्रपति हैं, अब प्राइम मिनिस्टर है दिनेश गुणवर्धने। राष्ट्रपति दोस्तों भी मोहम्मद शहाबुद्दीन बने हैं आपके बांग्लादेश के, और दोस्तों रामचंद्र पौडेल बने हैं नेपाल के। दोस्तों इनर लाइन परमिट यानी कि जब भी आप किसी स्पेशल वाले राज्य में जाते हैं तो आपको परमिट लेनी होती है। इसके लिए दोस्तों फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम लॉन्च किया गया है। कहाँ पर? मणिपुर में। मणिपुर में दोस्तों ये जो है लॉन्च किया गया है। अभी मणिपुर यूनिवर्सिटी में भी अभी आपने देखा रंगारंग कार्यक्रम हुआ है, है ना, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। मणिपुर में दोस्तों 122 फीट ऊंची जो है वो पोलो के खिलाड़ी की मूर्ति लगाई गई थी और रानी गैदलियाऊ के नाम पे दोस्तों म्यूजियम बनाया गया था। 29 म्यूजियम बनाने की यहाँ बात कही गई थी। मणिपुर के नए गवर्नर जो हैं दोस्तों अनसुईया उके बन गई हैं, जो कि छत्तीसगढ़ की गवर्नर हुआ करती थी, छत्तीसगढ़ की गवर्नर हुआ करती थी। दोस्तों बिलावल भुट्टो आए हैं शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के विदेश मंत्रियों की दो दिवसीय बैठक में। ये बैठक दोस्तों गोवा में हो रही है। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन 15 जून 2001 को आई थी। 8 कंट्रीज इसकी मेंबर हैं, 4 ऑब्जर्वर कंट्री हैं दोस्तों, और ईरान नौवां मेंबर बनेगा और 10वां मेंबर बेलारूस बनेगा। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग इस बार इंडिया में हो रही है। सिक्योर एससीओ थीम है, सिक्योर एससीओ दोस्तों इसकी थीम है। आठवां अजूबा इसने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को चुना है और वाराणसी को वर्ल्ड की कल्चरल और टूरिज्म कैपिटल चुना है। दोस्तों भारतीय मूल के अजय बंगा वर्ल्ड बैंक के अगले अध्यक्ष बन जाएंगे दोस्तों 2 जून को, डेविड मालपास की जगह। वर्ल्ड बैंक के हेड जो है दोस्तों इनका नाम जो बाइडेन ने नॉमिनेट किया था, सरदार जी मास्टर कार्ड के हेड थे और जनरल अटलांटिक के वाइस प्रेसिडेंट हैं। मास्टर कार्ड के हेड रहने के बाद अभी तक वो जनरल अटलांटिक के वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं। ओके, क्लियर है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद। निर्विरोध दोस्तों ये चुन लिए गए, रशिया अनुपस्थित था और 24 सदस्य इसके मतदान में आए हैं। ठीक है दोस्तों, अमेरिकन यूनिवर्सिटी टास्क फोर्स को चेयर कर रही है नीली बुंडे पुड्डी। नीली पेंडा पुड्डी को अभी अवार्ड भी दिया गया। दोस्तों यूके की रॉयल एयरफोर्स की वारंट ऑफिसर बनी है सुब्बी सुब्रमण्यम। और दोस्तों डिप्टी सेक्रेटरी स्टेट मैनेजमेंट और रिसोर्स की अमेरिका में बनी है रिचर्ड वर्मा। नासा के moon to Mars mission programme के पहले हेड हैं अमित क्षत्रिय। और दोस्तों अमेरिका के कनेक्टिकट में पहली असिस्टेंट पुलिस चीफ हैं भारतीय मूल की सिख वीमेन मनमीत कोलोन, मनमीत कोलोन। दोस्तों UNESCO world press freedom award में कितने व्यक्ति को अवार्ड कितने लोगों ने जीता है? तीन महिलाओं ने जीता है दोस्तों, नीलूफर हामेदी, इलाहे मोहम्मदी और नरगिस मोहम्मदी। दोस्तों ये तीनों जो हैं ईरान की हैं दोस्तों। यूनेस्को पीस प्राइज जर्मन की चांसलर को मिला था दोस्तों, एंजेला मर्केल को। दोस्तों गाइडेंस पुलिस के द्वारा दोस्तों जो है वहां पे एक लड़की को गिरफ्तार किया गया था, महसा अमीनी को, 22 साल की, जो हिजाब नहीं पहनता था या हेड स्कार्फ को ढीला पहनता था, उसे गाइडेंस पुलिस गिरफ्तार करके ले जाती थी और उसको वहां पे दोस्तों मार दिया गया। जिसके बाद दोस्तों पूरे ईरान में प्रदर्शन हुए। ईरान को यूएन वीमेन ने अपने सदस्यता से बाहर कर दिया। और अभी दोस्तों तालिबान और अफगानिस्तान की लड़कियों को अभी एजुकेशन डे को समर्पित किया गया था, उन्हीं देश की लड़कियों को। अब दोस्तों जहां भी बंदिशें होती है वहां पे समर्पित किया जाता है। दोस्तों अगर देखा जाए बाफ्टा का जो अवार्ड है वो भारतीय मूल की दोस्तों मीरा सयाल को दोस्तों मिला है। ठीक है, क्लियर है। लिपिंग बुक प्राइज दोस्तों जो है वो मारिया स्टेपानोवा को मिला है। Life time achievement award doctor U Ram Pilari Shetty को दिया गया है दोस्तों। Okay, Ramon Magsaysay award Dalai Lama को और इमिग्रेंट अचीवमेंट अवार्ड नीली वीणा पुड्डी को दिया गया है। दोस्तों इंटरनेशनल मास्टर टाइटल जीतने वाली ग्यारहवीं महिला कौन बनी है भारत की? तो ये वंतिका अग्रवाल बनी है। वंतिका अग्रवाल ने भी दोस्तों चेस में जो है खिताब हासिल किया है। ओके, क्लियर है दोस्तों। एससी एसटी हब योजना में एक लाख से अधिक लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन किया गया, जिसकी वजह से नरेंद्र मोदी जी ने बहुत प्रशंसा की है इस बात की। दोस्तों ये जो है ना एससी एसटी लोगों को बिजनेस में लाने की एक योजना है, ठीक है। और ये योजना दोस्तों जो है इस नेशनल स्मॉल इंडस्ट्री कॉरपोरेशन चलाती है, जो कि दोस्तों एमएसएमई मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है, एमएसएमई मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है। दोस्तों भारत की पहली अंडर सी टनल दोस्तों ये जो है मुंबई में किसको जोड़ रही है? ये बर्ल बांद्रा और वर्ली सीलिंक को जोड़ रही है। भारत की पहली अंडर सी टनल है, ठीक है। अभी एक अंडर वाटर दोस्तों टनल से मेट्रो ट्रेन कोलकाता मेट्रो लेके गई है हुगली नदी के नीचे से। दोस्तों अभी ब्रेन एंड कंपनी ने ये कहा है कि यूपीआई भारत में बहुत तेजी से बढ़ेगा और 2026 तक वन ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगा, 40 से 50 परसेंट की ग्रोथ होगी। यूपीआई जो कि चौदह लाख पाँच हजार करोड़ अभी अप्रैल में किया था दोस्तों, मार्च में, और 8.7 बिलियन का ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड किया है दोस्तों, ठीक है। दोस्तों अगर बात कीजिए कि which state has been ranked as the most innovative state, सबसे ज़्यादा इनोवेटिव स्टेट कौन है दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग इनोवेशन में? तो दोस्तों इनोवेटिव स्टेट तो हमेशा से कर्नाटक ही रहा है, क्योंकि यहाँ पे बेंगलोर है, एक से एक इनोवेटर यहाँ पे सॉफ्टवेयर के बैठे हुए हैं। तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से हम लोगों ने दोस्तों जो है Current Affairs को कंप्लीट कर लिया। weekly current affairs को दोस्तों हम लोग ने ताबड़तोड़ तरीके से कंप्लीट कर लिया अपने दो घंटे के मिशन में। दोस्तों हमने पिछले हफ्ते भी कंप्लीट किया था और इस हफ्ते भी कर लिया। थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। Bye bye, take care, love you all, God bless you all, have a nice day.